दोस्तों, जब बालों की जड़ बिल्कुल ख़त्म हो जाती है और गंजापन नज़र आने लगता है, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, तब हमारे पास दो ही विकल्प होते हैं, परमानेंट हेयर सोल्यूशन जिसे हम ट्रांसप्लांट कहते हैं और टेम्परेरी हेयर सोल्यूशन जिसे हम Hair patch या हेयर फिक्सिंग कहते हैं। आज हम बात करेंगे Hair patch की और Hair patch की भी उन Hair patch की जो पैची हेयर लॉस या लोकलाइज्ड हेयर लॉस में इस्तेमाल किए जाते हैं। दोस्तों, इस बात का अर्थ ये है कि जैसे मैं आपको बहुत सारे वीडियो में बताता हूँ कि हेयर लॉस तीन किस्म के होते हैं। पहला पैची हेयर लॉस, दूसरा डिफ्यूज हेयर लॉस और तीसरा पैटर्न हेयर लॉस। दोस्तों, जब किसी व्यक्ति को पैची हेयर लॉस होता है, यानी उसके बाल किसी लोकलाइज्ड जगह से निकल जाते हैं, जिसे हम एलोपेशिया एरियाटा भी कहते हैं, या कई बार एलोपेशिया एंड्रोजेनेटिका जिसे पैटर्न हेयर लॉस कहते हैं, उसमें भी वर्टेक्स या क्राउन से जब बाल चले जाते हैं वो एक बड़े पैच की तरह से दिखता है। या फिर फीमेल्स या महिलाओं के अंदर जब डिफ्यूज हेयर लॉस हो जाता है और काफ़ी हद तक एक्यूट और क्रोनिक डिफ्यूज हेयर लॉस में महिलाओं को बाल्डनेस नजर आती है, तब हम इन पैच का सहारा ले सकते हैं। तो यानी लोकलाइज्ड हेयर लॉस, चाहे वो डिफ्यूज में हो, चाहे पैटर्न में हो, चाहे वो पैची हेयर लॉस में हो, जब मनुष्य को गंजेपन का शिकार बनाता है तब ये हेयर पीस इस्तेमाल किए जाते हैं। आज हम इन्हीं के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे पेशेंट ऐसे होते हैं जिनको हेयर ट्रांसप्लांट किसी ना किसी कारण से नहीं किया जा सकता। ये जानने के लिए कि किन पेशेंट को हेयर ट्रांसप्लांट नहीं किया जा सकता, आप मेरा वीडियो यूट्यूब पर देख सकते हैं। इसके अलावा इन सब बीमारियों के भी अलग-अलग वीडियो आप वहां पर देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे स्पेशली उन पेशेंट के लिए जिन्हें लोकलाइज्ड हेयर लॉस है और उनको Hair patch लगवाना है, हेयर फिक्सिंग करानी है या हेयर पीस लगवाना है। दोस्तों, आइए जानते हैं ये कितने तरह के होते हैं, कैसे लगते हैं। पहले हम बात करते हैं कि इनके प्रकार की। ये अमूमन तीन तरह के होते हैं। पहले टाइप के हेयर पीस को हेयर टोपी कहा जाता है। दोस्तों, जब हम एलोपेशिया एंड्रोजेनेटिका यानी सिर के वर्टेक्स और क्राउन हिस्से से बाल हमारे चले जाते हैं, यहाँ पर गंजापन हो जाता है, तब इस तरह की टोपी इस्तेमाल की जाती है। ये एक जाली के ऊपर हेयर को वीव कर दिया जाता है। ये उतने ही साइज के होते हैं जितने हमें हेयर लॉस की जगह पर या पैची हेयर लॉस या लोकलाइज्ड हेयर लॉस की जगह पर लगाने होते हैं। दोस्तों, आमतौर पर जब मेल के अंदर एलोपेशिया एंड्रोजेनेटिका की फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवन्थ ग्रेड होती है, तब इस तरह के पैचेस लगाए जाते हैं, इस तरह के पीसेस लगाए जाते हैं। ये हेयर टोपी की तरह से होते हैं और ये साइज में कस्टमाइज तरीके से होते हैं, यानी जिस पेशेंट को जितनी ज़रूरत है, जिस साइज की रिक्वायरमेंट है, उसी तरह से ही कस्टमाइज बनाए जा सकते हैं। दोस्तों, फीमेल्स के अंदर भी इस तरह के Hair patch लगते हैं, हेयर टोपी लगती है।
फ़र्क ये होता है कि जब फीमेल्स ग्रेड टू या ग्रेड थ्री में होती हैं तभी ये लगाया जा सकता है। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि फीमेल्स के अंदर इस तरह की ग्रेड तीन होती हैं, ग्रेड वन, ग्रेड टू और ग्रेड थ्री। ग्रेड वन वो डिफ्यूज हेयर लॉस की तरह से होता है, इसलिए उसके अंदर इस तरह की हेयर टोपी या पैच की आवश्यकता नहीं होती। ग्रेड टू या ग्रेड थ्री बाल्डनेस के अंदर इस तरह की टोपी सजेस्ट की जाती है। दोस्तों, दूसरे टाइप के हेयर पीस होते हैं इंटीग्रेशन हेयर पीस। दोस्तों, ये integration hair piece open wig की तरह से होते हैं, इनमें नीचे जाली नहीं होती, सिर्फ हेयर होते हैं। ये विमेन के अंदर, महिलाओं के अंदर डिफ्यूज हेयर लॉस को कवर करने के लिए लगाए जाते हैं। जब पार्टीशन यानी महिलाओं की मांग से बाल झड़ जाते हैं, बाल्डनेस नजर आनी शुरू होती है और डिफ्यूज हेयर लॉस की तरह से फीमेल्स की स्कैल्प हो जाती है, तब इस तरह के पैच रेकमेंड किए जाते हैं। दोस्तों, इस तरह के पैच भी आगे दो किस्म के होते हैं, एक होते हैं कैस्केड और दूसरे होते हैं फॉल। कैस्केड बालों की लेंथ के लिए होते हैं, यदि अपनी महिलाओं को बालों की लेंथ बढ़ानी है तब कैस्केड इस्तेमाल किए जाते हैं, और यदि महिलाओं को बालों का वॉल्यूम बढ़ाना है, उनकी मांग की जगह पर या सिर के किसी और जगह पर वॉल्यूम कम नजर आता है, डेंसिटी कम नजर आती है, बाल्डनेस नजर आती है, जो इंटीग्रेशन हेयर पीस लगाया जाता है उसे हम फॉल कहते हैं। तो इस तरह से ये दो किस्म के होते हैं, कैस्केड और फॉल। दोस्तों, तीसरे होते हैं स्मॉल Hair patch. जब किसी व्यक्ति को लंबे टाइम तक एलोपेशिया एरियाटा चलता है, जब एलोपेशिया एरियाटा स्टेबल हो जाता है, लॉन्ग लास्टिंग होता है, तब उस जगह को कवर करने के लिए जो Hair patch लगाए जाते हैं उन्हें स्मॉल Hair patch कहते हैं। दोस्तों, ये स्कारिंग एलोपेशिया में भी लगाए जा सकते हैं और नॉन स्कारिंग में भी जो लॉन्ग लास्टिंग स्टेबल एलोपेशिया होते हैं उनके अंदर भी लगाए जा सकते हैं। ये कस्टमाइज बनाए जाते हैं, जितने साइज का पैच होता है, यानी दो सेंटीमीटर या दो इंच या चार इंच का पैच है, उस हिसाब से ये डिजाइन किए जा सकते हैं। ये एक किस्म की छोटी विग होती है, नीचे जाली होती है, उसके ऊपर हेयर एक्सटेंशन यानी बालों को गूंद दिया जाता है और ये ग्लू और क्लिप दोनों के द्वारा लगाए जा सकते हैं। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि जब व्यक्ति को गंजापन होता है, चाहे वो पैची हो, डिफ्यूज हो या पैटर्न हो, वो अपने आप में हीन भावना का शिकार हो जाता है, उसकी सेल्फ एस्टीम लो हो जाती है। और जब सेल्फ एस्टीम लो हो जाती है, सेल्फ कॉन्फिडेंस कम हो जाता है, आत्मविश्वास पे ग्रहण लगता है, तब व्यक्ति अपने आप को निकृष्ट महसूस करना शुरू कर देता है। और इससे बचने के लिए जो तकनीक इस्तेमाल की जाती है उनमें सबसे इफेक्टिव तकनीक है Hair patch, हेयर टोपी, hair wig, हेयर एक्सटेंशन इत्यादि। तो आज के वीडियो में हमने जानने का प्रयास किया कि लोकलाइज्ड हेयर लॉस में, पैची हेयर लॉस में, एलोपेशिया एंड्रोजेनेटिका में, डिफ्यूज हेयर लॉस में, इन सब के अंदर जो तकनीक हमारे पास अवेलेबल है, जो सबसे इफेक्टिव तकनीक है आदमी के कॉन्फिडेंस को बूस्ट करने की, वो है हेयर टोपी, हेयर पैच, हेयर एक्सटेंशन। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। मैं आपके लिए लाता रहूँगा साइंटिफिक वीडियोस हेयर पर। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।